Hello everyone, rudras cake and recipe में आप सबका स्वागत है। आज का cake रहने वाला है हमारा standing में, जैसे कि ये रहेगा हमारा 1 kg का। और ये जो standing में जब मैंने मतलब फर्स्ट टाइम ही cake बनाया है और मुझे बहुत ज़्यादा ऐसे लग रहा था कि मतलब मुझसे हो पाएगा या नहीं, मतलब प्रॉब्लम बहुत सारी आई। मैंने, मैं आप सब आपके साथ शेयर करूँगी और उससे आपको कुछ सीखने के लिए मिलेगा। और फाइनल में cake कैसा बनाए वो भी मैं बताऊंगी और कस्टमर को भी कितना पसंद आया था वो भी बताऊंगी। तो ये है हमारा यहाँ पे 1 kg का पाइनएप्पल फ्लेवर में standing वाला वुमेंस का cake, जो वुमेंस डे था ना उस दिन मैंने बनाया था। और ये एक पार्टी में जाने वाला था, रोटरी की पार्टी थी, वहाँ पे जाने वाला था। तो वहाँ पे वुमेंस डे का सेलिब्रेशन था। और आपको एक मैं बात बताना चाहती हूँ कि ये जब cake मैंने मतलब वहाँ पे दिया तो ये टेस्ट उन्हें इतना अच्छा लगा। उसके बाद मुझे 2-3 ऑर्डर फिर से आई आने वाली इसके, मतलब उन्होंने बोला कि मैम बहुत ही अच्छा था, मतलब इतना यम्मी pineapple cake हमने बाहर अब तक नहीं खाया था, इतना अच्छा हुआ था ये वाला cake. लेकिन उसे मुझे बनाने में दिक्कत तो बहुत सारी आई थी। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं बना रही हूँ पाइनएप्पल फ्लेवर में cake रहेगा हमारा। तो यहाँ पे मैंने 2 जो बेस है हाफ के जी के टिन में यहाँ पे बेक करके लिया है। अभी standing इसमें बनाना है, इसलिए थोड़ा सा उसकी जो विड्थ रहेगी वो थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए, क्योंकि वो थोड़ा सा दूर ट्रैवल करने वाला था। तो मुझे फर्स्ट लग रहा था कि ये standing में जो हमने रखा रखूँगी मैं, तो वो लास्ट तक मतलब डिलीवर होने तक वो वैसा ही रहेगा कि नहीं, मतलब वो एक मुझे पहला डर था, क्योंकि ऐसे वाले cake मैंने नहीं बनाए थे। मुझे मैंने बस चला चलो मुझे मतलब रिक्वायरमेंट थी वैसे standing में बनाओ, तो मैंने चलो कुछ अलग भी करना चाहिए और इससे हमें कुछ सीखने के लिए भी बनाएगा। तो मैंने बोला हाँ मैं ज़रूर बनाऊंगी सेम ऐसा ही, तो इसलिए मैंने ये ऑर्डर ली थी। और आप देख सकते हो यहाँ पे मैं यहाँ पे 1 बाय 1 cake की लेयरिंग कर रही हूँ। तो ये 1 kg का था, तो 8 इंच के टिन में करते तो उसकी विड्थ उतनी अच्छे से नहीं आती, इसलिए यहाँ पे मैंने जो 6 इंच का टिन है उसमें यहाँ पे 2 बेक बेस को बेक करके लिया था और उससे ही अभी हम बनाएंगे। यहाँ पे मतलब पूरा मैं लेयरिंग करके लूँगी, then उसे कवर करूँगी और फ्रिज में रखूँगी, then उसके बाद standing इसमें बनाऊँगी। तो मैं आपको बताती हूँ मेरी फर्स्ट वाली प्रॉब्लम थी यहाँ पे, जो वुमेंस का टॉपर है वो यहाँ पे मैं जहाँ पे रहती हूँ वहाँ पे किधर भी अवेलेबल नहीं था और एक ही जगह पे था, तो वो बहुत ही दूर है, यहाँ से 10-15 किलोमीटर दूर है, चिंचवड़ वाली साइड वहाँ पे है। तो अभी जो मेरे हस्बैंड है वो मुझे सामान ला के देते हैं, लेकिन उस दिन उन्हें बहुत ही ज़रूरी काम आया था, इसलिए वो बाहर थे।
अभी मैंने यहाँ पे सब जगह पे कॉल करके देखा आसपास के कि चलो मैं वहाँ से मिलाऊँगी या कुछ ना कुछ करूँगी, लेकिन किधर भी नहीं मिल रहा था। उन्होंने मुझे पहले cake का जो ये है फ़ोटो पिक सेंड किया था, तो मैंने बहुत जगह पे पूछा था कि एक्रेलिक का जो वुमेंस का फेस का जो टॉपर है वो है क्या नहीं, तो बहुत सारे लोगों ने नहीं नहीं बोला। और एक ही जगह पे था, लेकिन वहाँ पे जाऊँ कैसे, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी। तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसे फ़ोटो प्रिंट करके लगाऊँ, तो इसलिए यहाँ पे मैंने मेरे घर के साइड में यहाँ पे फ़ोटो प्रिंट मतलब बनाते हैं, जो कि बेक, बेकरी मतलब जो सामान है cake का वो बेचते हैं। लेकिन वो भी भैया नहीं थे, मतलब उन्हें इतना कुछ नॉलेज नहीं था। और जब मैंने उन्हें ये दिया, फ़ोटो दिया कि, कि मुझे ऐसे वाला फ़ोटो प्रिंट बना के दे दो, standing वाला cake है, तो उन्होंने क्या किया, इतना छोटा दिया और मुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था। मतलब एक प्रॉब्लम पहली थी कि टॉपर नहीं मिला, टॉपर को सेम वैसे ही cake बनाना है, उसे एडजस्ट करने के लिए मैंने फ़ोटो प्रिंट किया, तो उन्होंने जो वुमेंस का फेस है बहुत ही छोटा कर दिया। और मैं जो डेकोरेशन कर रही थी वहाँ पे मतलब कुछ अच्छा नहीं लग रहा था मुझे। फिर मैंने क्या किया, जब मेरे हस्बैंड आए शाम को, फिर मैंने उन्हें बोला कि मुझे फिर से ऐसी वाली फ़ोटो प्रिंट बड़े इसमें निकल लेके आओ। और फिर फिर मैंने ये ये किया था। आप देखेंगे वहाँ पे कि मैंने सबसे पहले कि नहीं छोटा वाला यहाँ पे लगाया था वुमेंस का फेस, then मैंने फिर वो पूरा डेकोरेशन निकाल दिया, दूसरी फिर फ़ोटो प्रिंट लाया और फिर वो लगाया। आप आगे देख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने जो cake है वो पिंक शेड में पूरा मतलब उसे थोड़ा सा कवर कर दिया है रेड वाले शेड में, सॉरी पिंक नहीं है वो। Then जहाँ पे मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा क्रीम कम है, वहाँ पे मैं अच्छे से यहाँ पे कवर कर रही हूँ, मतलब जो स्पैचुला के हेल्प से क्रीम लगाऊंगी और स्क्रैबर के हेल्प से पूरा क्लीन कर दूंगी उसे। और फिर ये जो ये है ना, पहले कभी भी आपको ऐसे कुछ नए डिज़ाइनर ऐसे वाले cake आते हैं ना, तो उस टाइम पे क्या करने का, cake को अच्छे से फिनिशिंग करके एटलीस्ट दो तीन घंटे के लिए फ्रिज में ठंडा करने का। तो इससे क्या होता है कि मतलब cake अच्छे से सेट होता है और आप जैसे चाहो वैसे फिर उसे ये कर सकते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने तीन घंटे के लिए cake को ठंडा कर दिया है फ्रिज में। अब मैं यहाँ से उसे साइड से कट कर रही हूँ, देख सकते हो आप लोग। मैंने जो बड़ा वाला नाइफ है उसकी हेल्प से यहाँ पे एक कट मार दिया और कितने अच्छे से cake सेट किया है। और आप अंदर की तरफ देख सकते हो कि मैंने क्रीम का यूज़ कितना कम कर करती हूँ मैं, मतलब इसीलिए मेरे cake ज़्यादा पसंद आते हैं। क्रीम एकदम थोड़ी सी रहती है अंदर में, सिर्फ मैं बाहर की फिनिशिंग के लिए क्रीम लेती हूँ। अब धीरे धीरे मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था, फिर भी मैंने स्पैचुला अंदर से डाला और एक तरफ हाथ लगा के ऐसे कर दिया cake को स्टैंड। अभी उसे थोड़ा सा सेंटर में लेके जाना था, तो ये क्या हो रहा था, तो जो टर्न टेबल है वो घूम ही रहा था, तो मुझे लग रहा था घूमते घूमते वो गिर गया तो क्या करेंगे? इसलिए मैंने मेरे हस्बैंड को बोला कि थोड़ा सा टर्न टेबल को पकड़ो, फिर उन्होंने पकड़ा और then में जो ये है मेरा स्पैचुला उसकी हेल्प से उसे सेंटर में सेट कर दिया। अभी आप देख सकते हो कि ये मतलब अच्छे से स्टैंड तो हुआ है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। सेम क्रीम मैंने अब पीछे की हेल्प से पूरा क्रीम से फिनिशिंग कर कर रही थी और इसमें मैंने कुछ भी टूथपिक ऐसा कुछ भी नहीं डाला था। मैंने सोचा कि चलो मैं कैब बुक करके वहाँ पे डिलीवर कर दूँगी तो अच्छे से जाएगा। अभी टूथपिक डालूँगी तो बहुत फिर वो गंदा हो जाएगा। और मतलब इतना बड़ा भी नहीं था कि टूथपिक डालने की ज़रूरत है, इसलिए मैंने उसमें कुछ भी नहीं डाला था। तो मैंने क्रीम से ही उसे कवर कर दिया है एंड उसे जितना हो सके उतना भी क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि अभी हम टर्न टेबल घुमा के उसे क्लीन नहीं कर सकते हैं। वैसे ही मैं अभी स्पैचुला की हेल्प से उसे पूरा कवर कर रही हूँ। मैंने सोचा चलो उस तरफ से थोड़ा सा क्लीनिंग है, मतलब अच्छे से हो गया है वो, इस तरफ से मैं फ़ोटो प्रिंट लगाऊंगी। तो प्रॉब्लम तो मैंने बताई आपको, जो भैया ने जो फ़ोटो प्रिंट दी थी वो बहुत ही, उसमें वुमेंस का जो फेस है बहुत ही छोटा था, तो इसीलिए वो मतलब अच्छा नहीं दिख रहा था। आप देख सकते हो, आगे मैं बताऊंगी। तो यहाँ पे उन्होंने जो पिक सेंड किया था ना, उस पर सिमर वाला ये था, तो अभी मेरे पास सिमर की मशीन भी नहीं है तो कैसे करूँ। फिर मैंने अपना दिमाग चलाया और बोला कि चलो छन्नी रहती है, उसकी हेल्प से मैं पूरा यहाँ पे शिमर डाल दूँगी। अभी ज़्यादा शिमर खाने में भी नहीं अच्छा लगता है, इसलिए मैंने ऊपर की तरफ से ही डाला था, दोनों साइड ऐसे ही रखे थे। एक तरफ हमारा तो फ़ोटो आने वाला था और बैक साइड में मैंने सोचा कुछ ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हो शिमर मैंने ऊपर की तरफ डाला है, लेकिन कॉर्नर में अभी वो शिमर नहीं हो रहा था सेट। तो फिर मैंने, मेरे पास ये जो रहता है पाउडर स्प्रे, उसमें शिमर डाला और मुझे लगा वो अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा, लेकिन वहाँ पे भी बहुत सारी प्रॉब्लम आ गई, वो एडजस्ट ही नहीं हो पा रहा था। कैसे कैसे मैंने पूरे सिमर से यहाँ पे उसे कवर कर दिया। Then जो भैया ने जो आप देख सकते हो कितना गंदा लग रहा है, वो फ़ोटो प्रिंट दी थी वो मैंने लगाई और उन, उन्होंने जो पिक सेंड किया था ऐसे फ्लावर्स थे वुमेंस के, मतलब यहाँ पे हम जैसे लगाते हैं ना सेम वैसे, लेकिन वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, मुझे बहुत ही ख़राब लग रहा था। फिर मैंने क्या किया, क्या करूँ क्या करूँ, फिर मैंने ये बड़ी वाली प्रिंट निकाली, then फिर से उसे और अच्छे से सेट कर दिया। और जो फाइनल लुक था हमारा cake का वो ऐसा था। पीछे की तरफ मैंने वो क्लीन किया था, वो वाला वीडियो मैंने निकाला नहीं है।